नमस्काल दोस्तो आप देख रहे हैं व्येच नियूज और मैं हूँ आपके साथ अजर अनसारी दोस्तो भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बिर्टेन में रश्मी सामन्त के साथ नसलिय भेदभाव के आदोपों पर प्रतिकिर्या दी है जिस तरह UK की संसद ने भारत में जारी किसान अंदोलन पर चल्चा की थी कुछ उसी तरह भारती संसद में रश्मी का मुद्दा गुंजा और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इस पर प्रतिकिर्या दी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि विदेश मंत्री एस जयशंकर ने रश्मी के मुद्दे पर क्या कहा लेकिन उससे पहले जानिये कि आखिर ये मुद्दा क्या है दरसल रश्मी ने Oxford University Student Union की पहली भारती महिला अध्यक्ष बनकर इतिहास रचा था जहां रश्मी सामंद को अध्यक्ष पत के लिए डाले गए 3708 वोटों में से 19006 वोट मिले थे वहीं उनके चुनाव जीतने के बाद उनकी 2017 की कुछ पुरानी सोशल मीडिया पोस्ट को नसल भेदी, साम्य विरोधी और ट्रांसफोबिक बताया गया जिसमें जर्मर्नी में बर्लीन होलोकास्ट मेमोरियल की यात्रा के दोरान एक पोस्ट में नरसंहार से जुड़ी टिपणी और मलेशिया की यात्रा के दोरान तस्वीर को चिंग-चंग शिरसक देने से जुड़ा विवाद है जिससे चीन के च्छात नाराज हो गए थे जिसके बाद आक्सफोड कैमपेन फोर रेशियल अवेरनेस एंड एक्वैलिटी और आक्सफोड एलजी बीटी क्यू प्लस कैमपेन ने रश्मी सामन के स्थिफ़े की मांग कर दी सामन ने खुले पत्र में माफी भी मांगी थी लेकिन जब विवाद नहीं थमा तो उन्होंने इस्तिफ़ा देने का फैसला किया फिर वो भारत लौट आई और पुराने पोश्ट भी हटा दिये नसलवाद की बात उटी है तो आपको बता देते हैं कि हलहे में बिर्टेन की राजकुमारी मेगन मरकल ने बिर्टेन के शाही परिवार पर बात करते हुए एक इंटर्व्यू में बिना किसी का नाम लिए नसलवाद का रोप लगाया था खेल दोस्तो भारत लोटने के बाद सामन ने एक इंटर्व्यू में कहा अब आपको बता दे कि भारतीय संसब में सोमवार को रश्मी का मुद्द गुंजा जहां विदेश मंत्री एस जैशंकर ने कहा कि महात्मा गांधी की जमीन से होने के नाते हम कभी नसलवाद से आखे नहीं चुरा सकते खास तौल से तब जब यह किसी ऐसे देश में हो जहां हमारे लोग इतनी ज्यादा संख्या में रहते हैं जशंकर ने आगे कहा कि हमारे यूके के साथ मजबूत रिष्टे हैं और भारत सरकार सभी डवलप्मेंट पर नजर बनाए हुए हैं और जब जरूरत होगी तब भारत इस मुद्दे को मजबूती से उठाएगा हाला कि दोस्तों बिर्टेन की संसद में भारत में हो रहे किसान आंदोलन कर लेकर चल्चा हुई थी जहां कंजर्वेटिव पार्टी की थेरेसा विलियस ने साफ कहा था कि किल्सी भारत का आंत्रिक मामला है और उसे लेकर किसी विदेशी संसद में चल्चा नहीं की जा सकती लेकिन लेबर पार्टी के संसद तन्मनजीत सिंग धेसी के नेतरत में 36 बूटिश संसदों ने किसान आंदोलन के समर्थन में चिट्थे लिखकर भारत पर दवाओ बनाने की बात कही थी और अब भारती संसद में एक यूनिवर्सिटी के विवाद पर पृतिकिर्या दिये जाने को यूके के लिए एक संदेश की तरह देखा जा रहा है खेर इस पूरे मामले को आप किस नजरीय से देखते हैं और आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले धन्यवाद